चलिए उसी के आगे कंटिन्यू करते हैं। ऑर्डर टेन हमारा है साइरेनिया, इसके अंतर्गत कुछ पॉइंट लिख लीजिए। तो पहला पॉइंट इसमें लिखे हैं, यह सदस्य, यह सदस्य एक्वाटिक, यानी कि जो ऑर्डर साइरेनिया में जो ऑर्गेनिज्म रखे गए हैं वह एक्वाटिक होते हैं, जलीय होते हैं, तथा herbivorous mammals, aquatic and herbivorous mammals यानी कि शाकाहारी, शाकाहारी स्तनधारी, एक्वाटिक एंड हर्बीवोरस मैमल्स होते हैं। अगला पॉइंट लिख लें, इनमें फोर लिम्ब, इनमें फोर लिम्स यानी कि जो फोर लिम्ब इनमें पाए जाते हैं, अग्रपाद जो इसमें होते हैं, फोर लिम्ब परिवर्तित होकर यानी चेंज होकर पैडल, चेंज होकर पैडल के रूप में या चेंज होकर पैडल को या पैडल के फॉर्म में हो जाते हैं, पैडल के रूप में हो जाते हैं, तथा हाइंड लिम्ब, तथा हाइंड लिम्ब इनमें एब्सेंट यानी कि जो पश्चपाद है, तथा हाइंड लिम्ब इनमें एब्सेंट, पश्चपाद जो होते हैं इनमें अनुपस्थित होते हैं, एब्सेंट होते हैं। अगला पॉइंट, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में एक्सटर्नल ईयर बोले तो पिन्ना, इन सदस्यों में external ear that means pinna, pinna नहीं पाया जाता है, एब्सेंट होता है, पिन्ना नहीं पाया जाता है, that means absent होता है। तो कुछ यहां पर आपके एग्जाम्पल रखे गए हैं, जैसे ट्रिकेकस, जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर रखा गया है ट्रिटेकस, ट्रिकेकस सॉरी या Trichechus, T R I C H E C H U S, Trichechus या ट्राइकेकस, ठीक है। इसको हम लोग मैनेटी के नाम से भी जानते हैं, manatee, M A N A T E, manatee. दूसरा यहां पर एग्जांपल लिख लीजिए, Halicore, H A L I C O R E, हेलिकोर, इसको हम लोग डुगोंग के नाम से जानते हैं। Dugong, D U G O N G, dugong. एक और लिख लीजिए, थर्ड राइटिना, राइटिना, इसको हम लोग सी काउ के नाम से जानते हैं, सी काउ। तो ये इंपॉर्टेंट है राइटिना। सी काउ को जो बायोलॉजिकल नेम है या बायोलॉजी की भाषा में हम लोग राइटिना के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया ऑर्डर टेन। अब हम लोग आगे देखेंगे ऑर्डर अलेवन, जिसको हम लोग बोलते हैं ट्यूबली डेंटेटा। ऑर्डर अलेवन जो हमारा रहेगा वो रहेगा ट्यूबली डेंटेटा। तो हेडिंग डाल दीजिए ट्यूबली डेंटेटा। तो ऑर्डर अलेवन हमारा कौन सा है, ट्यूबली डेंटेटा। इसके अंतर्गत कुछ इसके पॉइंट्स लिख लें इंपॉर्टेंट। लिखें, यह मैमल्स या इन मैमल्स का माउथ, इन मैमल्स का माउथ ट्यूबुलर होता है। इन मैमल्स का माउथ ट्यूबुलर, that means इसीलिए इसको ट्यूबुलर डेंटेटा कहा गया है। इन सदस्यों का माउथ ट्यूबुलर होता है, नलिकाकार होता है। अगला पॉइंट, इनमें टंग, इनमें टंग प्रोट्यूजेबल, इनकी अगर हम लोग टंग की बात करें तो इनमें जो टंग होती है वो प्रोट्यूजेबल होती है। इनमें टंग कैसी होती है, प्रोट्यूजेबल होती है, बहिर्गामी। प्रोट्यूजेबल को हिंदी में कहते हैं बहिर्गामी, दैट मीन्स इनकी टंग जो है वो बाहर की ओर निकलती है, टंग बाहर की ओर क्या हो सकती है, निकल सकती है। तो इनमें टंग कैसी होती है, प्रोट्यूजेबल होती है, कॉमा लॉन्ग होती है एंड स्मूथ होती है। तो इनमें tongue protrusible comma long comma smooth होती है। अब आपको पता है स्मूथ है तो डेफिनेटली क्या होगा, ये चींटीखोर होगा, दैट मीन्स एंट ईटर होगा, ठीक है। तो अगला पॉइंट लिख लें, यह सदस्य भी एंट ईटर चींटीखोर, यह सदस्य भी एंट ईटर चींटीखोर होते हैं। अगला पॉइंट लिख लें, इन सदस्यों में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन सदस्यों में इंसीजर तथा कैनाइन टीथ, इन सदस्यों में इंसीजर तथा कैनाइन टीथ एब्सेंट होते हैं, नहीं पाए जाते हैं। इंसीजर तथा कैनाइन टीथ नहीं पाए जाते हैं। तो ऑर्डर 11 जो ट्यूबली डेंटेटा है, इस ट्यूबली डेंटेटा में जितने भी सदस्य आते हैं उनमें टीथ नहीं पाए जाते हैं, स्पेशली कौन कौन से, इंसीजर और कैनाइन टीथ नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। लेकिन बाकी अगर हम लोग प्रीमोलर और मोलर की बात करें तो ये प्रेजेंट हो सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, नहीं पाए जाते हैं। अब यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल है, जैसे कि पहला यहाँ पर है आरिक्टेरोपस। पहला एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया है ऑरिक्टेरोपस। आरिक्टेरोपस, ये जो आरिक्टेरोपस है इसको हम लोग आर्ड वार्क के नाम से भी जानते हैं, double A D aardvark, V A R K, aardvark के नाम से जानते हैं। और एक सबसे खास बात ये यहां पर कही जाती है इसके बारे में कि एक कैप एंट ईटर होता है। ये कैसा होता है? एक कैप एंट ईटर होता है जो कि साउथ अफ्रीका में पाया जाता है। तो इसका लोकेशन पूछा जाता है कहाँ पाया जाता है और ये कैसा एंट ईटर होता है, ये कैप एंट ईटर होता है, ठीक है, जो कि फाउंड इन कहाँ मिलता है, साउथ अफ्रीका। ये कैप एंट ईटर है जो कि साउथ अफ्रीका में पाया जाता है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया ऑर्डर 11 ट्यूबली डेंटेटा। अब इसके बाद में एक हमारा नेक्स्ट ऑर्डर है 12, जिसको हम लोग बोलते हैं प्रोबोसीडिया। तो नेक्स्ट ऑर्डर डाल दीजिए प्रोबोसीडिया। तो हमारा नेक्स्ट ऑर्डर है ऑर्डर 12 प्रोबोसीडिया। तो इसके अंतर्गत कुछ लिख लें। पहला पॉइंट, इन सदस्यों को, इन सदस्यों को लार्जेस्ट लैंड लिविंग, इस पॉइंट को याद रखना, इन सदस्यों को largest land living mammals, largest land living mammals माना जाता है। तो जो ऑर्डर प्रोबोसीडिया है इसमें जितने भी मैमल्स आते हैं, ऑर्गेनिज्म रखे गए हैं, वो लैंड के सबसे बड़े, ठीक है, ऑर्गेनिज्म या स्तनधारी माने जाते हैं। अगला पॉइंट, इन सदस्यों में इन सदस्यों में मस्कुलर व लॉन्ग, मांसलयुक्त, मस्कुलर व लॉन्ग प्रोबोसिस बोले तो सूंड, प्रोबोसिस बोले तो सूंड, प्रोबोसिस को हिंदी में क्या कहते हैं? सूंड। तो आप समझ गए होंगे किसकी बात हो रही है, बात हो रही है एलिफेंट्स की। हाँ भैया, इन सदस्यों में मस्कुलर व लॉन्ग प्रोबोसिस that mean सूंड पाई जाती है। अगला पॉइंट, इन सदस्यों के बॉडी के ऊपर, बहुत इंपॉर्टेंट है, इन सदस्यों के बॉडी के ऊपर हेयर्स, बाल नहीं पाए जाते हैं, एब्सेंट होते हैं। इन सदस्यों के बॉडी के ऊपर हेयर्स नहीं पाए जाते हैं, एब्सेंट होते हैं। अगला पॉइंट लिख लें, इन सदस्यों के इन सदस्यों के बॉडी का टेम्परेचर, इन सदस्यों के बॉडी का टेम्परेचर कम होता है, लेस होता है, कम होता है, जिस कारण इनके टेस्टीज, जिस कारण इनके testes T A S T E S, T E S T E S, testes, testes और टेस्टिस दो शब्द होते हैं, इसको थोड़ा सा समझ लें। एक होता है टेस्टिस और एक होता है टेस्टीज। तो टेस्टिस की जब हम लोग बात करेंगे तो हम एक टेस्टिस की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? एक टेस्टिस मतलब एक होगा, मतलब एक वृषण की बात करेंगे तो वो सिंगल जब होगा तो उसको हम लोग टेस्टिस कहेंगे, और जब दो होंगे या दो से अधिक होंगे तो उनको हम लोग बोलेंगे टेस्टीज, तो उसमें डेफिनेटली दो ही होते हैं, ठीक है। तो इनमें इनका बॉडी का टेम्परेचर लेस होता है, जिस कारण इनके टेस्टीज एब्डोमेन रीजन में, टेस्टीज एब्डोमेन रीजन में अरेंज होते हैं, एब्डोमेन रीजन में अरेंज्ड that means स्थित होते हैं। अगला पॉइंट, इन सदस्यों में इन सदस्यों में two upper two upper incisor teeth, two upper incisor, two upper incisor teeth लार्ज होते हैं, two upper incisor teeth large होते हैं। आपने देखा होगा इनके अंदर दो ऊपर से, ऊपरी जबड़े से दो बड़े से दांत निकलते हैं, ठीक है। तो वह एक्चुअल में इंसीजर टीथ होते हैं। कौन से होते हैं? इंसीजर टीथ होते हैं। और जो इंसीजर टीथ यहाँ पर लार्ज हो जाते हैं तब उसको हम लोग बोलते हैं टस्क, ठीक है। तो क्या लिखा, इनमें दो अपर इंसीजर टीथ लार्ज हो जाते हैं जिन्हें, जिन्हें tusk, T U S K, tusk कहते हैं, जिन्हें टस्क कहते हैं। तो एग्जाम्पल में यहां पर लिख लीजिए एलिफाज। एलिफास जो यहां पर है इसको हम लोग इंडियन, इंडियन एलिफेंट्स के रूप में जानते हैं, ठीक है। और एक यहां पर है लॉक्सोडोंटा, लॉक्सोडोंटा, इसको हम लोग अफ्रीकन एलिफेंट के नाम से जानते हैं, अफ्रीकन एलिफेंट्स के नाम से जानते हैं। अब हमारा यहां पर नेक्स्ट ऑर्डर होगा 13, जिसका नाम है हाइरेकॉइडिया। इसमें थोड़ा सा लिख लें। पहला पॉइंट, यह, यह छोटे, यह छोटे दैट मीन्स स्मॉल मैमल्स होते हैं, यह स्मॉल मैमल्स होते हैं, छोटे आकार के मैमल्स होते हैं। अगला पॉइंट, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में स्नाउट या इसको हम लोग प्रोथ कहते हैं, इन सदस्यों में स्नाउथ या प्रोथ कॉमा ईयर, स्नाउथ या proth comma ear comma leg, पैर, लेग्स स्मॉल होते हैं, छोटे होते हैं। यानी ऑर्डर हाइरिकॉइडिया में जो ऑर्गेनिज्म रखे गए हैं वो बहुत ही स्मॉल हैं, ठीक है, लेकिन ये मैमल्स हैं। अगला पॉइंट, इनके फोर लिम्स पर, इनके फोर लिम्स पर यानी अग्रपाद पर, इनके फोर लिम्स पर चार पंजे, four toes, T O E S, पंजे व हाइंड लिम्स पर, व हाइंड लिम्स पर तीन टोज, तीन टोज पाए जाते हैं, तीन टोज पाए जाते हैं। तो इनके अगर हम लोग फोर लिम्स की बात करें, अग्रपाद की बात करें, तो उसमें चार पंजे युक्त उंगलियां हम कह सकते हैं, फोर फिंगर्स हम यहां पर बोल सकते हैं। तो फोर टोज यहां पर फोर लिम्स में पाए जाते हैं। लेकिन अगर हम लोग इनके हाइंड लिम्स पश्चपाद की बात करें तो उसमें थ्री टोज पाए जाते हैं, तीन पंजे युक्त फिंगर्स हम ये कह सकते हैं पाई जाती हैं या पाए जाते हैं, ठीक है। अब यहां पर जो एग्जाम्पल है वो है हाइरेक्स, जो यहां पर रखा गया है वो कौन है, हाइरेक्स है, या इसको हम लोग बोल सकते हैं प्रोकेविया, हाइरेक्स या Procavia, P R O C A V I A, Procavia. और ये कैसा सदस्य है, इसको, इसके बारे में जानने के लिए आप गूगल पे सर्च कर लीजिए, वो आपको दिख जाएगा किस तरीके का आपको दिखता है, ठीक है। बाकी स्मॉल होता है, स्नाउथ या प्रोथ, ईयर, लेग्स स्मॉल होते हैं। इनके फोर लिम्स में फोर टोज पाए जाते हैं, हाइंड लिम्स में तीन टोज पाए जाते हैं, इस बात को याद रखना। इसके बाद में नेक्स्ट ऑर्डर डाल दीजिए फोर्टीन, जिसका नाम है पेरिसोडैक्टाइला। तो ऑर्डर पेरिसोडैक्टाइला के अंतर्गत लिखें पहला पॉइंट, इन मैमल्स को, इन मैमल्स को ऑड टोड, इन मैमल्स को ऑड टोड मैमल्स या इन सदस्यों को ऑड टोड मैमल्स भी कहा जाता है। इन सदस्यों को ऑड टोड मैमल्स भी कहा जाता है क्योंकि इनमें, क्योंकि इनमें ऑड कहने का मतलब यहां पर हो गया विषम, ठीक है, क्योंकि इनमें विषम संख्या में, विषम संख्या में खुरयुक्त पंजे पाए जाते हैं, क्योंकि इनमें विषम संख्या में खुरयुक्त पंजे पाए जाते हैं, यानी कि इनमें जो पंजे पाए जाएंगे उनके जो खुर, डेफिनेटली खुर पाए जाएंगे उसमें, और ये जो खुर होंगे या जो पंजे होंगे वो एक हो सकते हैं या तीन हो सकते हैं। तो या तो पंजे कितने हो, एक हो खुरयुक्त या तो तीन हो, राइट। तो हम ये कह सकते हैं कि यहां पर जो मैमल्स रखे गए ये ऑड टोड मैमल्स के रूप में कहे जा रहे हैं, जिनमें एक या तीन खुरयुक्त पंजे पाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहां पर कुछ एग्जाम्पल है वो लिख लीजिए। तो यहां पर जो एग्जाम्पल मैंने बताया वो कौन सा है, इक्वस कैबलस। इक्वस कैबलस को हम लोग हॉर्स के नाम से जानते हैं, घोड़ा कहते हैं। इक्वस एसाइनस, इक्वस एसाइनस को हम लोग एज कहते हैं, डंकी, ठीक है, गधा।
इक्वस जेब्रा, इक्वस जेब्रा ये जंगली जेब्रा होता है, दैट मीन जंगलों में पाया जाता है स्पेशली, तो उसको हम लोग जेब्रा के रूप से जानते हैं। और एक कॉमन नेम यहाँ पर है राइनासिरोस यूनिकॉर्निस। राइनासिरोस यूनिकॉर्निस कहने का मतलब होता है कि इसमें सिंगल हॉर्न पाया जाएगा, ठीक है, एक ही इसमें क्या पाया जाएगा, सींग पाया जाएगा राइनासिरोस में। तो इसका जूलॉजिकल नेम क्या है, राइनासिरोस यूनिकॉर्निस, जिसको हम लोग गेंडा के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया ऑर्डर 14। इसके बाद में ऑर्डर 15 डाल दीजिए, आर्टियोडेक्टाइला। तो ऑर्डर 15 हमारा है आर्टियोडेक्टाइला। इसके अंतर्गत लिखें बच्चा, तो एक दो पॉइंट लिख लें। यह मैमल्स, इससे पहले जो हम लोगों ने देखे, ठीक है, ऑर्डर, वो ऑड थे और ये इवन होंगे। इवन कहने मतलब इसमें समान प्रकार के हम ये कह सकते हैं खुरयुक्त पंजे पाए जाएंगे। तो लिख लीजिए, यह मैमल्स इवन टोड, यह मैमल्स इवन टोड के रूप में या इवन टोड ऑर्गेनिज्म होते हैं, क्योंकि इनमें, क्योंकि इनमें समान संख्या में, क्योंकि इनमें समान, दैट मीन सिमिलर नंबर में, समान संख्या में खुरयुक्त पंजे पाए जाते हैं। क्योंकि इनमें समान संख्या में खुरयुक्त पंजे पाए जाते हैं, या तो दो होंगे या तो चार होंगे, एक और तीन नहीं होगा, ठीक है, चार होंगे। तो इसमें कुछ एग्जाम्पल हैं वो लिख लीजिए। तो यहाँ पर जो एग्जाम्पल दिए गए वो कौन सा है, पहला एग्जाम्पल है hippopotamus amphibius. Hippopotamus amphibius, that means यहाँ पर इसको हम लोग कॉमन नेम में जानते हैं हॉर्स ऑफ रिवर। दूसरा यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है सर्वस। सर्वस कहने का मतलब डियर, हिरन। कैप्रा, कैप्रा मीन्स होता है गॉट, गॉट मीन्स बकरी। बफेलो, बफेलो में यहाँ पर सॉरी ब्यूबेलस, ब्यूबेलस को कॉमन नेम में हम लोग बोलते हैं बफेलो। और कैमलस, कैमलस मीन्स यहाँ पर कैमल। तो ये कुछ एग्जाम्पल, मतलब और भी बहुत सारे यहाँ पर वर्टिब्रेट्स लाइक मैमल्स यहाँ पर इंक्लूड किए गए हैं ऑर्डर 15 में। अब हमारा जो लास्ट और आखिरी ऑर्डर है जिसका नाम है प्राइमेट्स, तो नेक्स्ट हेडिंग डाल दीजिए ऑर्डर 16 प्राइमेट्स। तो हमारा लास्ट ऑर्डर कौन सा है, प्राइमेट्स, ये हमारा लास्ट ऑर्डर है। इसमें कुछ पॉइंट लिख लें, इंपॉर्टेंट ये है, ठीक है, लिखें। इस ऑर्डर में मोस्ट इंटेलिजेंट, इस ऑर्डर में most intelligent mammals, most intelligent mammals को रखा गया है। इसी में ही हम लोग आते हैं, मोस्ट इंटेलिजेंट मैमल को रखा गया है। अगला पॉइंट, इन सदस्यों में, इन मेंबर्स में testes extra, extra abdominal, extra abdominal that means abdominal के बाहर, एब्डोमिनल कैविटी के बाहर, इन सदस्यों में टेस्टीज एक्स्ट्रा एब्डोमिनल में या के स्क्रोटम, इसको वृषण कोश हिंदी में कहते हैं, स्क्रोटम में अरेंज रहते हैं, स्क्रोटम में स्थित रहते हैं यानी अरेंज्ड रहते हैं। ऑर्डर क्या, पॉइंट क्या, आप लोग स्टार बना के लिख लें या एक लाइन छोड़ करके लिखें। ऑर्डर प्राइमेट्स को, ऑर्डर प्राइमेट्स को थ्री सब ऑर्डर में, थ्री सब ऑर्डर में डिवाइड किया जाता है, थ्री सब ऑर्डर में डिवाइड किया जाता है, जिन्हें क्रमशः नंबर एक, तो इन्हें क्या कहते हैं, नंबर एक sub order Lemuroidea, sub order second Tarsiiroidea and sub order third Anthropoidea कहते हैं। ठीक है, एंथ्रोपॉइडिया कहते हैं। लाइन से लिखे हैं, सब ऑर्डर एंथ्रोपॉइडिया को, सब ऑर्डर एंथ्रोपॉइडिया को पुनः, पुनः टू इंफ्रा ऑर्डर, पुनः टू इंफ्रा ऑर्डर, यानी दो इसमें इंफ्रा ऑर्डर और दिए गए, पुनः दो इंफ्रा ऑर्डर में डिवाइड किया जाता है, जिन्हें क्रमशः नंबर एक प्लेटीराइना, प्लेटीराइना, नंबर दो कैटाराइना कहते हैं, जिन्हें क्रमशः नंबर एक प्लेटीराइना, नंबर दो कैटाराइना कहते हैं। तो यहां पर दो इंफ्रा ऑर्डर दिए गए हैं, एक है प्लेटीराइना, दूसरा है कैटाराइना। ठीक है, और इन्हीं में ही, अ, हम लोग भी क्या है, प्राइमेट्स में ही मैमल्स को भी क्या किया गया, मैमल्स में ह्यूमंस बीइंग को भी क्या किया गया, इंक्लूड किया गया। तो इसमें कुछ एग्जाम्पल है वो भी देख लेते हैं।
तो यहाँ पर जो एग्जाम्पल है वो देख लेते हैं फिर से एक बार। तो यहाँ पर पहला है पान, पान मतलब चिंपैंजी, ठीक है, चिंपैंजी को बायोलॉजिकल फॉर्म में हम पान कहते हैं। फिर यहाँ पर है हाइलोबेटस, हाइलोबेटस को गिब्बन कहते हैं। फिर है एटलीज, एटलीज को स्पाइडर मंकी के नाम से जानते हैं। फिर यहाँ पर है मेकोका मुलाटा, तो मेकोका जो मुलाटा है इसको हम लोग रिसस मंकी के नाम से जानते हैं, ठीक है। और रिसस मंकी में ही सबसे पहले एड्स को क्या किया गया था बेटा, खोजा गया था, ठीक है। और यहाँ पर लास्ट है होमोसेपियंस, होमोसेपियंस को हम लोग ह्यूमन बींग्स कहते हैं, ठीक है। तो इतने एग्जाम्पल हैं इंपॉर्टेंट यहाँ पर मैंने लिखे, बहुत सारे यहाँ पर प्राइमेट्स में ऑर्गेनिज्म इंक्लूड किए गए, या हम कह सकते हैं मैमल्स रखे गए, जिसमें से कुछ इंपॉर्टेंट है जो याद हो सकते हैं उनको मैंने यहाँ पर इंक्लूड किया है। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स हमारा ये कंप्लीट होता है Class Mammalia। अब इसके बाद में हम लोग थोड़ा सा जो इसका एक और पोर्शन रह गया है, इसका ही नहीं बल्कि यहाँ पर मेमेलिया नहीं बल्कि सारे एनिमल किंगडम में जितने भी जहाँ जहाँ पर टीथ पाए जाते हैं तो उसके डेंटिनेशन के बारे में थोड़ा सा समझना है, उसके स्ट्रक्चर देखना है, किस तरीके के होते हैं, कितने बार आते हैं, है ना, क्या प्रकार है इनका, वो सब समझना है, राइट। तो हमारे नेक्स्ट क्लास में रहेगा डेंटिनेशन और उसके बाद में हमारा पेपर हो जाएगा फिनिश।